नमस्कार मैं आफूंआ किसा तंक्यता और आई एक नज़र डालते हैं कुछ फ्रमोग खबरों पर वामदलों के समर्थन वाले किसान और मस्तूर संगठनों की तरफ से आज दिल्ली में एक बड़ी राली का आयोजन किया गया है जिसे मस्तूर किसान संगष राली का नाम दिया गया है इसराली में देश भर से चार लाग से ज्यादा किसा मस्तूरों के दिल्ली में चुटने का दावा किया गया है मोधी सरकार दोवारा सीस्टी एक्ट में साइशोदंकर उसे मुल्ट स्वरूप में बाहल करने का मामरा तूल पकड़ता ज़ा रहा है सबसे ज्यादा सामना मध्यप्रदेश में शिवरा सरकार को करना पड़ रहा है सामाने पिछड़ा और अलप संक्यक वर्ग अधिकारी करमचारी संस्था ने 6 सितंबर को भारत बंद का ऐलान भी किया है मध्यप्रदेश के 6 जिलों में 1444 लागू कर दी गई है कॉलकता के दक्षिनी शेतर में डायमन हारबर रोड पर इस्तित 50 साल पुराने पुल का एक हिस्सा मंगलवार शाम को धहर जाने से एक व्यक्ति की मौत हो गई इस हाथसे में तीन महिलाओं समित 21 अन्य लोग घैल हो गए जबकि कई वाहन नीचे दब गए बुधवार को भी हाथसे की जगा राहत बचाव कारे जारी है हाथसे को लेकर केंद्र और राज्जिस सरकार आमने सामने है राज्जिस्ता विदान सबा का बुधवार से दो दिवसी मौनसुन सत्र शुरू हो रहा है न्याय युद्धे नाम से प्रदर्शन शुरू करने जा रही है जापान में मंगलबार को पिछले 25 साल का सबसे शक्तिशाली तूफान आया देश में तेज हवाओं और भारी बारिश की कारण अभी तक आठ लोगों की मौत हो गई है जब की कई अन्ये घाल हुए हैं तेज हवाओं ने मकानों की छटों को उड़ा दिया पुलो पर खड़े ट्रक पलच गए और उसाका खाड़ी में खड़े टाइंकर जहाच को भी वह अपने साथ उड़ा ले गई शिक्षक दिवस के अफसर पर राश्पती रामनात कोवी ने देश भर की शिक्षकों को बदाई दिया प्रमुक ने कहा कि नातिक कदाचार और रश्टचार के किसी भी मामले में कडाई से निप्टा जाएगा अमेरिका की विदेश मंत्री माइक पॉंपियो निकाहे कि भारत का रूस से मिसाइल रक्षा प्राली और इरान से तेल खरीदना 2 प्लस 2 वारता का हिस्सा होगा लेकिन बादशीत मुख्य रूप से इस पर केंगरित नहीं होगी पॉंपियो और रक्षा मंत्री जीम मैटिस भारत की विदेश मंत्री सुष्मा सौराज और रक्षा मंत्री निर्मला सीता रमन के साथ होने वाली बैटक में हिसा लेनी के लिए दिल्ली रवाना हो गया है फिलाल इस पॉलेटिव में इतना ही आप बने रही है यह मस्यूवी के साथ नमस्कार